तो आजकी इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फेक ब्रेक आउट और बेकडाउंस को हम लोग किस तरीके से आइधिक कर सकते हैं पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं वन बाई एस्तेप बाई स्था पूरा एकए चीज में आपको बताने वाल कुछ उप्तिंग कर कर दूँगा ठीक है तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते है गाइस तो गाइस अभी हम लोग आ चुके अपने स्क्रीन पर तो मैं सबसे पहले यहां पर अपना जो बिटकोईन का चार्ट है वो अपन कर लिया हूं ठीक है तो गईस देखो फेक ब्रेक आउट ब्रेकडाउन को लोग किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं विद डबल कन्फरमेशन तो मैं आपको पूरा डीटेल में बताने वाला हूं ओके तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना पूरा नोलेजबल वीडियो रहने वाला है अगर आप यह की अच्छानलेज यहां पर आज मिलने वाला है उक है अब आप यहां पर देक सकते हो यहां पर देखोई एक चलो मैं आपको एक बार इसको मां करके बताता हूं ठीख है यह मारगे नीच्छे फल कि आटिए यहां से यहां से मांता किन जब करेंगे तक आपको सबसे पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है ठेक है कि अगर प्राइब ह। यहां पर कंसोलिडेसिट करता है तो अगर आपको यह पता लगाना एकि जो यहां से अगर इसका ब्रेकाउट आया है यह यह आप कैसे पता करोगे तो तो यहा पर आपको दो confirmation के साहत जाना रहता है, first confirmation क्या है? मैं आपको first confirmation बताता हूँ, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, wait for candle close, जो मैं follow करता हूँ, wait for candle closing, आप इसे write down कर सकते हो, अपने नौटबूक में, okay, wait for candle closing, okay, सबसे पहले तो हमें candle के wait करना है कि बाई वो उपर जाके, सपोर्ट के resistance के उपर जाके क्या है, close करे, तो यहां पर मान लो इस जगे candle बन रहा है, तो यह candle जो है, इसका opening यहां होना चाहिए, और यहां पर closing होना चीए, यानि कि इस जो resistance है, यह वाला जो resistance है, इसके उपर जाके यहां काई close करना चीए, अब यह closing का time frame कुछ अलग-अलग हो सकता है, जहां पर आप trade करते हो, जैसे यह 15 minute भी हो सकता है, यह 5 minute भी हो सकता है, ओके, तो time frame आपके उपर depend करता है, अगर आप 15 minute पर जाओगे तो एक अच्छा confirmation माना जाता है, 5 minute पर जाओगे तो थोड़ा सा कम confirmation यह माना जाता है, ओके, हाला कि आपके trade करने का नजरिया क्या है, आप किस time frame पर trade करते हो, अगर आप 5 minute पर entry, exit या trade करते हो, तो आपको 5 minute पर confirmation का wait करना है कि candle उपर जाकि close करे, ओके, तो तीन पहलो है, अभी आपको मैं पूरे तीनों समझाने वाला हूँ, दूसरा है retest, अगर इसने close किया है, और अगर ये candle सूपर के तरफ बनाता जा रहा है, बनाता जा रहा, आप wait करो, आपको wait करना है, आपको सीधा यहां से buy नहीं करना है, ठीक है, आपको wait करना है market price जो ह यहां पर कोई bullish candle बनाना चाइए, ओके, यहां पर यह कोई, bullish candle form करना चाहिए, यहां पर किछ, यहां पर bullish candle form करेगा, जैसे ही यहां पर एक हैमर केंडल बनेगा इस तरीके का nos बनेगा ठेकित ग्रीन कर देता हूं कि आपको अच्छे सब्सक्राइब ऐधकर अगर यहां से कुछ इस तरीके का था किंडल बनाता है साही नहीं बना ज़ज możगा इस थोड़ा और यहां तो यहां से अगर कोई hammer candle बनाता है थो थो हम लोग यहां से entry कर सकते हैं किस तरीके से यहां पर अगर देखो यहां से अगर इसका entry हमारा यहां होगा इसके में पवर आंपको च्पर आपका अए तो आप पर इस सिले सकते नहीं होता अगर आप यह पर एज स्क्राइब सकते हो ठीक हैं टूड़centered को यहाँ बाइञे कितना होगा आप का टारगेट गांडीव मुण К chews तो आपका पूरा टार्गेट वो देगा ओके आपको वेट करना है अब आपको देखो काईस मैंने कितने पॉइंट्स बताएं वन टू थी फस्ट क्या है वेट फॉर केंडल क्लोजिंग हमें वेट करना है कि वाई केंडल यहां पर उपर जाके क्लोज करें दूसरा है वह वा तीसरा है वह कोई बुलिश केंडल फॉर्म करना चीए यहां पर कोई बुलिश पैटन मना चीए टिक है बुलिश केंडलिस्टिक पैटन तो हम लोग तब जाएंगे बाइंग के साइड तो यह 3 कंफरमेशन है एक फेक ब्रेक आउट को पैचानने के इसी तरीके से अगर को केंडल को क्लोस करना चीए इस जगे ठीक है केंडल यहां पर क्लोस करना चीए ओपनिंग यहां पर होगा तो यह रेड कंडल का कैंडल होगा ठीक है यह रेड कलर का होगा कुछ इस तरीके से ओके तो ऑपनिंग यहां क्लोजिंग यहां नीचे होना चीए दूसरा तीस्रा बात यह है यहां पर कोई biris candlestick pattern बनाना चाहिए अब किस तरीके से के मां लोगर यहां से red candle आता है यह इतना बड़ा swag candle बनाता है कि यह ग्रीन केंडल यह क्या है red candle तो यह कौन सा पटन होगा काईस आपLoग में वेर को बता व कमेंट में जरूरबता देना थिक तरुर्ड तो यहां पर हमारा ऑगा के zika अ सब्सक्राइब फ्रेक निंग फीर फेक तो गाई सबस्क्राइब से हम लोग पता लगा सकते हैं कि भाई जो breakout है वो real है या fake है ओके तो guys अगर देखो कभी भी fake अभी मैंने real का तो बात कर लिया अब हम लोग fake का बताते हैं कि fake में क्या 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 आपको तो देखने को मिलेंगे, ठीक है, कभी भी आप देखोगे, तो यार, प्राइज ऐसे कुछ मूव करता है, उपर जाता है, एक केंडल बनाया, क्लोजिंग भी कर दिया, ठीक है, क्लोजिंग भी कर दिया उपर, लेकिन अगला ही जो केंडल होता है, वो पूरा का पूरा रजिस्टेंस लेवल के वापस नीचे आके कर दिया, तो यह फेक ब्रेक आउट था, ओके, यह में इससे पता जलता है, अगर यह इसी जगे, यहीं पर इसी रजिस्टेंस लेवल के आसपास रुख जाता ना, तो भाई हाँ मेरे को कन्फरमेशन देता कि रिटेस्ट कर और नीचे आने के बाद में यहां से कोई एक सेलिंग केंडल बनाए, अगर यह हैमर, शूटिंग स्थार या फिर कुछ और अजदर तरीके का केंडल बनाता है यहां पर, तो हम लोग डाउंसाइड जा सकते हैं, और कितना जा सकते हैं, यह जो नीचे सपोर्ट होगा यहां करने का तरीका, यह तो मेरा तरीका है, बाकि आपको कोई और अरलग तरीका जानना है, या फिर तो आप मेरे को कमेंट पर बता सकते हो, यहां पर पूरा लाइव बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा, यह तो हमने साइकलोजिकल बाते की ठीक है, अब मैं आपको पूरा चार द पेटन था, यह गाईस एम पेटन था, इसने इसका ब्रेकडाउन किया यहां पर ठीक है, नीचे जाके केंडल यहां पर देख सकते हो, ख्लोजिंग भी किया है, ओके, क्लोजिंग करने के बाद में यह वापस इसी लेवल पर गया, यह हमारा नेकलाइन था, ठीक है यह नेक अब यहां नहीं तो यहां एंट्री कर सकते थे, कहीं पर भी कर सकते हो, ओके, अब आप देख सकते हो, आपका स्टॉप्लोज कहा रहता अगर इसमें, मैं आपको बता हूं, तो इसमें आपका एंट्री यहां होता, ठीक है, एंट्री यह हो गया, इस्टॉप्लोज आप यह है अच्छे ट्रेट्स आपको पांच मिनिट में मिलते हैं और आप देख सकते हो यह में का रिजेक्शन देखे भी यहाँ पर मार्केट फोल किया है ओके अगर मैं वन इस टू यह फोर आपको मिला है अगर मैं थोड़ा से उपर कर दू तो देखो कम से कम आपको 50-60 करने का तरीका अगर मैं आपको दूसरा तरीका बता हूं ठीक है एक और तरीका मैं आपको बताता हूं यहां पर देखो अगर मैं यहां पर एक कोई पैटन देख पा रहा हूं तो ठीक है यह देख सकते हूं यहां पर एक डूल कन्फरमेशन का पैटन था यहां पर यह आप यहां से इसने एक trend line बना दिया कुछ इस तरीके का, अब यह इसी channel में move कर रहा था, अब यह guys आपका कौन सा pattern है, मैरे को यह बताओ, चाहिसे वो breakout या breakdown support and resistance का हो, या फिर कोई pattern का हो, तो बस आपको तो retesting का, closing का, और एक bearish या bullish candle के बनने का wait करना है, सब कुछ आपको triple confirmation के सा यहां से देखो, यह market गिरा हुआ था, यहां से फिर market ऊपर consolidation किया, अब यह मेरे को लग रहा है कि यह कौन सा pattern है, यह है bearish flag pattern, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते है, bearish flag, ठीक है, इसको bearish flag pattern बोलते है, ठीक है, यह पांच मिनट पर बन रहा है, अब हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें breakout या breakdown falls है, ठीक है, अभी मैं आपको पूरा बताऊंगा, अब आप यहां पर देख सकते हो, यह गिरा यहां से, इसके अंदर consolidation किया, इसने एक कह सकते है, यहां पर कितना बड़ा fall किया है, ठीक है, अब आप लोग तो मुझे पता है, आदे से जादा तो यहीं पर EC candle के अगले low पे enter हो जाते, लेकिन नहीं, हमें क्या करना है, वेट करना है, market fall किया, closing किया, बढ़िया वाला कोई बात नहीं चलो, ठीक है, हमें वेट करना है, वापस EC type पे कहीं पे rejection, यहां पर उपर जाके ही retest करे, तो guys, इसके almost इसने यहां पर आके, इसने इस जगे retest क करने के बाद में, आप लोग यहां पर इस जगे एंटर हो सकते थे, ठीक है, यह वाला candle, यह जो bearish candle है, देखो कितना अच्छा candle है यहां पर, क्योंकि एक bearish candlestick pattern है, जिसको हम लोग shooting star बोलते है, तो यहां पर यह बना है, अगर हम लोग यहां पर enter होते है, तो कितना guys point capture कर जो रहा था, ठीक है, 1-4 arm से मिल रहा था, आप देख सकते हो, तो यह होता है, कुछ भी pattern के, pattern को identify करने का तरीका कि भाई हाँ, उसमें यह fake breakout है या breakdown है, तो चलो guys, अभी मैं आपको एक और example बताता हूं, इसमें अगर मेरे को मिलेगा तो ठीक है, चलो देखते हैं, यहां प यहां पर रजिस्टेंस था, ठीक है, यहां पर यहां पर support था, ठीक है, हाँ, हाला कि अब आप यहां पर बोल सकते हो, किस तरीके से कि भाई हाँ, यहां यहां पर कुछ हुआ है या नहीं, देख सकते हो, अभी यहां पर नीचे क्या है, इसने breakdown दिया, सब से पहले, ठीक है इस range पर ऐसे travel कर रहा था यह, ओके, यह सिर्फ range है, एक simple range है, जिसमें support है, और यह resistance है, जैसा कि अभी मैं आप से बात कर रहा था, ओके, अब आप देख सकते हो, यहां पर क्या किया, इसने, यहां से इसने नीचे जाके closing कर दिया, ठीक है, चलो closing कर दिया, कोई बात नहीं ह लेकिन यह जैसे ही अगली next candle पर यहां तक गया तो सही, लेकिन वापस पूरा का पूरा reverse किया, और उपर जाके close कर दिया, फिर उपर जाने के close करने के बाद में उसका high break किया, और यह यहां तक गया, यहां तक जाने के बाद में इसने resistance का breakout करने का कोशिश किया, ठीक है, सम करने के बाद में क्या किया, इसने यहां पर जाके थोड़ा सा EMA का rejection लिया, और यहां पर एक pattern बनाया, ठीक है, तो यहां पर मैं एक तरीके से EMA strategy को follow करके यहां से EMA का यहां पर stop loss लगा कि यहां से मैं enter हो सकता था, इस जगे, ठीक है, इस जगे मेरा entry बन सकता था, ओके, आप यहां पर देख सकते हो, तो यह अगर मैं point capture करता, तो यहां पर मैं entry लेता, आराम से, क्योंकि मेरा breakout भी आ रहा था, ठीक है, sorry, breakdown भी आ रहा था, support का, और यहां पर यह closing भी किया, ओपर जाके retesting भी किया, और एक bearish candle बनाया, फिर से, ओके, तो bearish candle बनाया, तो मैं यहां enter हो जाता, आराम से, stop loss लेता, मेरा यहां तक का, okay, target में लेता, यहां तक का, आप देख सकते हो, अगर मैं यहां तक भी लेता, तो आराम से 1000 point capture होते है, ठीक है, तो आपको risk तो लेना पड़ेगा ना, यार, risk तो लेना ही पड़ेगा, okay, इसने first breakdown दिया, लेकिन trap करके, करता ना, मैं वापस से selling करता यहीं पर, इसी जगे कर देता, ठीक है, मैं इसी जगे selling कर देता, लेकिन इसने क्या किया, ऊपर पूरा rejection मार दिया, देख सकते हो, दुबारा कोई red candle बनाया ही नहीं, लेकिन यहां पर बना, और थोड़ा सा नीचे आया, तो मैं यहां पर sell कर इस तरीके से यहां पर fake breakout और breakdown को identify किया जाता है, तो देखो guys, मैं आपको यहां पर back test करके दिखाया है, मैं आपको रात को live stream में, live trading करके भी बताता हूं, इन सबी चीज़ों के उपर, तो अगर आप लोग join करना चाते हो, तो join कर सकते हो, अगर आपको वीडियो पसंद आय क्योंकि इन चीज़ों को बनाने में बहुत जादा मैनत लगती है, तो guys, मिलते हैं next video में, जिसमें मैं आपको एक और अलग strategy बताऊंगा कि आप किस तरीके से fake breakout और breakdown को identify कर सकते हैं, लेकिन अगर इस पर अच्छे कासे comments आएंगे और likes आएंगे तो, ठीक है, चलो guys, मिलते ह next video में, thank you